संस्कृत की पाठशाला में हम इन दुनों बात कर रहे हैं शब्दों के शुद्ध उच्यारण और शुद्ध लेखन के बारे में आपको याद ही होगा कि हमने आपको पहले ही शुद्धता और अशुद्धता के कई उदाहरणों के क्रम में बताया है कि कैसे महत्व, तत्व, सत्व आदि शब्दों में एक ता अतिरिक्त रूप से हटा लेने का इन दुनों प्रचलन हो गया है जिससे संस्कृत के प्रयोकता भी प्रभावित हो गए हैं अर्थात, महत्व, तत्व, सत्व, आदी शब्दों का अशुद्ध प्रयोग हम में से कई लोग संस्कृत में भी कर जाया करते हैं और तो और इस प्रभृत्ति के ठीक उलट हम कई बार कई शब्दों में अतरिक्त रूप से त या अर्धत जोड लेते हैं जैसे अस्तित्व को अस्तित्व, व्यक्तित्व को व्यक्तित्व, उत्तरदायित्व को उत्तरदायित्व इस रूप में लिखना और उच्चारण करना, इसी त अक्षर को अतरिक्त रूप से जोड देने की दुष्प्रभृत्ति के बारे में बताता है और अब इसी अतेरिक तुरूप से त इस अक्षर को जोड़ने की दुश्प्रवृत्ति को हम दमपती इस शुद्ध और मानक शब्द के कुछ अशुद्ध प्रयोगों को देखकर समझ सकते हैं दमपती इस शब्द को लिखने और उच्चारण के क्रम में लोग दमपती या दमपती जैसे प्रयोग कर दिया करते हैं और ऐसा इसलिए भी लोग शिग्रतावस या अनवधान वश कर दिया करते हैं क्योंकि लोग शब्द साम्य को ध्यान में रख लेते हैं इसलिए ही संपत्ति, आपत्ति, विपत्ति जैसे शब्दों के समाना अंतर दमपत्ति का अशुध लेखन और उच्चारण कर दिया जाता है तो हमें यह ध्यान रखना है कि जब भी हम दमपती शब्द का प्रयोग करें तो इसके अर्थ को याद रखें तो हम स्वयम इस शब्द के अशुध उच्चारण और लेखन से स्वयम को दूर रख सकेंगे वस्तुता है जाया, हर्थात, भार्या और पती, इन दो शब्दों का ही एक इकरित स्वरूप है दमपती जहां जाया इस शब्द का जब दम या निपातन या विशेश नियमन होता है तब शब्द बनता है दमपती वैसे यहां यह भी जान लेना चाहिए कि जाया इस शब्द का एक और भी निपातन या विशेश नियमन होता है वह है जम तब शब्द बनता है जम्पती और हाँ दम्पती या जम्पती नहीं बलकि दम्पती या जम्पती ही हाला कि हम हिंदी में दम्पती शब्द का ही अधिक प्रयोग कर लिया करते हैं क्योंकि यह शब्द प्रकृती से ही द्वीवचन वाला है इसलिए ऐसा होता है आईए एक उदाहरन भी देख लेते हैं जहां दंपती शब्द का प्रयोग हमें दिखता है तो दंपती वसिष्ठस्या गुरोर जग्मतुराश्ट्रमम वैसे संपत्ति आपत्ति विपत्ति जैसे शब्दों के समानांतर एक और भी शब्द को रखा जाता है वह है उन्नती पर हमें से कई लोग उन्नती को उन्नती या उन्नती आदेलिक और बोल दिया करते हैं पर शुद्ध शब्द उन्नती ही है यह ध्यान रखा जाना चाहिए तो आज की संस्कृत की पाठशाला में इतना ही संस्क्रिट पाटशाला की अगली कक्षा में लोटेंगे हम किसी अन्य विशय को लेकर तब तक के लिए मुझे दीजिया अनुमती नमो नमहा